तो साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच आज का जो है तीसरा वनडे मैच होगा, जो कि किंग्समीड डरबन के उसी मैदान पर खेला जाएगा जहां पर इसके पहले दोनों टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए। दोनों को दोनों टी ट्वेंटी मैचेस को ऑस्ट्रेलियन टीम ने काफी कन्विंसिंगली इसको जीता। आज के इस मैच में अगर आप डिफरेंशियल प्लेयर्स की बात करें तो जो चारों सेक्शन हमारे टीम में होते हैं, जो जो हम फैंटेसी ऐप पर जाते हैं अपनी टीम सेलेक्ट करने के लिए, तो उसमें जो विकेट कीपर होगा डिफरेंशियल, जिसमें आधे लोग गए हैं किसके साथ, जोस इंग्लिश के साथ, आधे लोग गए हैं ट्रिस्टन स्टब्स के साथ। तो आपके लिए कौन सा बेटर डिफरेंशियल पिक होगा विकेट कीपिंग ऑप्शन में, या आप दोनों के साथ जा सकते हैं। इवन यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में जाकर के अगर आप देखें तो रीजा हेंड्रिक्स को छोड़ करके बाकी सभी बैटर्स को लोगों ने एक तरह से बिल्कुल इग्नोर कर दिया है। हाँ, 40-45% लोगों ने लेकर के गए हैं लोग टिम डेविड को, और वही 30 से 40% लोगों को लेकर के गए हैं टेम्बा बाउमा को, जिन्होंने पिछले मैच में बड़ी ताबड़तोड़ पारी है खेली थी, छोटी सी लेकिन काफी ताबड़तोड़ पारी रही थी। बाकी लोगों को सिंपली इग्नोर कर दिया गया है, जिसमें एक रेजी वान डसन एक बहुत इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। इवन आगे बढ़ते हुए ऑलराउंडर की बात करें तो उसमें ऑलमोस्ट सभी को लोगों ने पिक किया। मार्को यानसन अवेलेबल है नहीं, लेकिन एरन हार्डी एक ऐसे नाम हो सकते हैं जो कि आज के इसमें एक बड़े डिफरेंशियल पिक क्यों होंगे उसको डिस्कस करेंगे। और जो बॉलिंग सेक्शन है उसमें अगर आप जाकर के देखेंगे तो Tabraiz Shamsi, Adam Zampa, Lungi Ngidi, even Gerald Coetzee जैसे बॉलर्स जो कि आज के इस मैच में बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। ये देखते हुए कि दो मैचेस में विकेट यूज किया जा चुका है, तो आज के इस मैच में यूज्ड विकेट पर ये स्पिनर्स काफी बड़ा रोल प्ले करेंगे, तो कौन से डिफरेंशियल ऑप्शन बॉलिंग डिपार्टमेंट से होंगे उसको भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन उसके पहले पिच रिपोर्ट में समझेंगे कि क्या किस तरीके की पिच आज के इस मैच में हो सकती है। फिलहाल ये जो मैच है साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया का, ये तीन सितंबर को शाम को साढ़े पांच बजे से खेला जाएगा। इसका सारा फाइनल अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। टॉस होने के बाद के सारे के सारे अपडेट्स, चाहे बैटिंग ऑर्डर की बात कर लें या अगर मैं बात करूं तो क्या बाउंड्री डायमेंशन है, विकेट कौन सा यूज किया जाएगा आज के इस मैच में, उसके बारे में यहाँ पर आपको मैं अपडेट दे दूंगा और फाइनल टीम तो आपको यहाँ पर मिलेगी ही। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में जो पिन किया गया कमेंट है, दोनों जगहों पर लिंक आपको मैंने डाल दिया अपने टेलीग्राम का चैनल का। अगर आपको अपडेट्स लेने हैं तो जाइए लिंक को क्लिक करके टेलीग्राम के चैनल पर पहुंचिए और नीचे का ज्वाइन बटन को क्लिक करके ज्वाइन करिए। और साथ ही साथ विकेट की हम बात कर रहे थे तो जो किंग्समीड डरबन का मैदान है, यहाँ पर जो सबसे बड़ी चीज आज के इस मैच में देखने वाली होगी वो ये देखने वाली होगी कि कौन सा विकेट यूज किया जाएगा। क्या जो पिछले दोनों टी ट्वेंटी में विकेट यूज किया गया वही होगा या कोई डिफरेंट और फ्रेश ट्रैक यूज किया जाएगा। वैसे एक अच्छी खासी स्ट्रोक प्लेइंग एबिलिटी वाले जो बैटर होते हैं वो यहाँ पर रन बनाते हुए दिखाई पड़ेंगे, जिस तरह से पिछले दोनों मैच में मिचेल मार्श ने करके दिखाया। हालांकि साउथ अफ्रीकन बैटर्स जो कि अपने होम ग्राउंड पर खेल रहे हैं उसके बावजूद लगातार उनकी विकेटें गिरी हैं, जबकि मिचेल मार्श ने काफी कमाल की बैटिंग की है, बाकी कोई उतना बेहतर इंपैक्ट नहीं छोड़ पाया है पिछले मैच में। हालांकि मैथ्यू शॉर्ट ने काफी अच्छी पारी खेली थी। बाकी तेज गेंदबाजों के यहाँ पर सीम मूवमेंट हमेशा मिलता रहता है। सेकंड इनिंग में बैटिंग करना यहाँ पर वैसे तो विकेट यहाँ पर डिफरेंट आज के इस मैच में थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा अगर सेम विकेट यूज किया जाता है, और उस कंडीशन में जहां तक मुझे लगता है कि चूंकि सेकंड इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल आज के इस मैदान पर इस विकेट पर हो सकता है, अगर वही सेम विकेट होता है जो पिछले दो मैच में यूज किया गया, वरना कोई फ्रेश विकेट होगा तो सेकंड इनिंग में वो विकेट और भी अच्छा हो जाएगा, तब कोई भी टीम यहाँ पर पहले फील्डिंग करने जाएगी। वरना अगर यूज्ड विकेट होता है तो कोई भी टीम मुझे लगता है कि पहले बैटिंग करना प्रेफर करेगी। अभी तक के जो दो मैचेस हुए दोनों ऑस्ट्रेलियन टीम ने जीते। पहले वाले मैच में दो सौ छब्बीस रन बना करके उस मैच में एक सौ पंद्रह के स्कोर पर ऑल आउट कर दिया साउथ अफ्रीकन टीम को, शानदार तरीके से जीता। और सेकंड मैच में एक बार फिर से वन साइडेड जीता, एक सौ चौसठ रन बनाने दिए साउथ अफ्रीकन टीम को आठ विकेट के नुकसान पर। टॉप ऑर्डर पूरी तरह से फ्लॉप रहा अभी तक साउथ अफ्रीका का। और उसके बाद एक सौ अड़सठ रन बना करके दो विकेट पर, जिसमें आपको पता ही है मिचेल मार्श ने सेवेंटी नाइन not out की पारी खेली, छियासठ की पारी खेली मैथ्यू शॉर्ट ने, और आठ विकेट के बड़े अंतर से उस मैच को जीत लिया। तो इन दोनों मैचेस को साथ ही साथ इसके पहले जो इस ग्राउंड के ऊपर चार और टी ट्वेंटी मैचेस खेले जा चुके हैं उसको भी इंक्लूड अगर आप कर ले तो तीन तीन का आंकड़ा है। पहले बैटिंग करने वाली टीम ने तीन मैचेस जीते, पहले चेज करने वाली टीम ने भी तीन मैचेस जीते हैं। और इन छह के छह मैचेस में स्पिनर्स को मिली है इक्कीस विकेटें, पेसर्स को मिली है अड़तालीस विकेटें, सत्ताईस पहली इनिंग में, इक्कीस सेकंड इनिंग में, जबकि स्पिनर्स को इक्कीस में से बारह पहली इनिंग में, नौ सेकंड इनिंग में। और ये जो दोनों मैचेस यहाँ पर खेले गए उसमें खास करके लास्ट मैच में देखने को मिला, हालांकि ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स ने काफी शानदार बॉलिंग की पूरे टूर्नामेंट के अंदर, और जबकि साउथ अफ्रीकन बॉलर्स उसमें से लिजर्ड विलियम्स को अगर आप छोड़ दें तो पावर प्ले के अंदर दोनों के आ, सारे के सारे जो बॉलर अभी तक साउथ अफ्रीकन के रहे हैं वो यहाँ पर पूरी तरह से नाकामयाब रहे पावर प्ले में विकेट निकालने के मामले में। लेकिन ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स ने, जिसमें पिछले वाले मैच में, पहले मैच में तो स्पेंसर जॉनसन ने विकेट लिया, हालांकि वो थोड़ा बाद में जाकर विकेट उन्होंने निकाली, लेकिन दूसरे वाले मैच में ना सिर्फ सीन एबॉट ने विकेट लिया बल्कि यहाँ पर जहां पर एक सौ चौसठ रन बनाए थे साउथ अफ्रीकन टीम ने आठ विकेट के नुकसान पर, वहां पर जेसन बेहरनडॉर्फ ने भी आकर के पावर प्ले में विकेट चटकाई। तो पावर प्ले में अभी तक काफी शानदार बॉलिंग ऑस्ट्रेलिया की तरफ से हुई है। तो इस विकेट को देखते हुए, कंडीशंस को देखते हुए कौन से बॉलर आज के इस मैच में हमारे टीम में इंपॉर्टेंट होंगे उसको आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके पहले आप प्लेइंग इलेवन देख लीजिए दोनों टीमों की तरफ से, जिसमें ये जो साउथ अफ्रीकन टीम का प्लेइंग इलेवन आपको दिखाई पड़ रहा है, विकेट कीपिंग सेक्शन में अगर आप सबसे पहले प्लेयर सेलेक्ट करने जाएंगे तो वहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो है ट्रिस्टन स्टब्स, दूसरे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे ऑस्ट्रेलियन टीम की तरफ से Josh Inglis. Josh Inglis number चार पर बैटिंग करेंगे, नंबर छह पर दिखाई पड़ रहे ट्रिस्टन स्टब्स। जहां तक मुझे उम्मीद है कि इनको प्रमोशन मिल सकता है मैक्सिमम नंबर पांच तक। तो ये अगर मैं बात करूं और जिस तरीके की इनकी बैटिंग अभी तक कोलैप्स होती रही है, तो आज के इस मैच में जहां तक मुझे लगता है कि जोश इंग्लिस की तो इंपॉर्टेंस होगी क्योंकि वो नंबर चार पर बैटिंग करते हैं, साथ ही साथ ट्रिस्टन स्टब्स भी एक बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं क्योंकि इनकी बैटिंग उतनी अच्छी नहीं चली है। तो सेफ ऑप्शन की बात करूं तो मेरे हिसाब से जोश इंग्लिस सेफ ऑप्शन होंगे, लेकिन जब विकेट कीपिंग सेक्शन में देखेंगे तो ट्रिस्टन स्टब्स थोड़े से एक रिस्की ऑप्शन हो सकते हैं जिनको आप पिक करके चल सकते हैं, दोनों को भी लेके जा सकते हैं। बाकी बैटिंग डिपार्टमेंट जाकर के देखेंगे तो तेम्बा बावुमा ने पिछले मैच में एक अच्छी ताबड़तोड़ इनिंग खेली, एक अच्छे ऑप्शन होंगे आज के इस मैच में डिफरेंशियल प्लेयर के रूप में। रिजा हेंड्रिक्स पहले मैच में अच्छा करके दूसरे मैच में फ्लॉप हुए। रिजा रेजी वांडर दोनों मैच में अभी तक फ्लॉप ही रहे हैं, लेकिन आज के इस मैच में एक बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। जहां तक मुझे फील आ रहा है कि आज के मैच के एक बड़े प्लेयर इवन आइडन मार्करम ने भी पिछले मैच में उनचास की अच्छी पारी खेली। ये दोनों बैटर्स आज के इस मैच में टेक्निकली काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, ये दोनों आज के इस मैच में बड़ा रोल प्ले करेंगे तेम्बा बाउमा और रीजा हेंड्रिक्स के साथ। इस वजह से जहां तक मुझे लगता है कि अगर इनका टॉप ऑर्डर चला तो यहाँ पर ट्रिस्टन का उतना बड़ा रोल नहीं होगा और डेवाल्ड ब्रेविस का भी, और उस कंडीशन में आप इनको स्किप कर सकते हैं। वरना अगर आप दूसरी तरह से सोच रहे हैं, अब साथ ही साथ हमको यह भी देखना पड़ेगा कि ऑस्ट्रेलियन टीम किस बॉलिंग अटैक के साथ आएगी। क्यों? क्योंकि दोनों मैचेस जीत चुके हैं, सीरीज जीत चुके हैं, तो आज के इसमें प्रयोग होगा उसके हिसाब से हम अपनी टीम बनाएंगे। वो आपको टॉस के बाद सारे अपडेट्स मेरे टेलीग्राम पर मिलेंगे। तो अभी हमको कुछ भी डिसीजन एक तरह से लेकर के नहीं चलना है, क्योंकि ये जो मैच होगा ये थोड़ा सा रिस्की होगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन टीम यहाँ पर चेंजेस करके आ सकती है। बाकी इनकी जो बॉलिंग है उस पर आप जरूर ध्यान बना के चल सकते हैं। इसमें लिजर्ड विलियम्स ने दोनों मैच में पावर प्ले के अंदर विकेटें निकाली है, टोटल चार विकेट दो मैच में ले चुके हैं, पूरे दस ओवर की चार ओवर की बॉलिंग करके देंगे, टी ट्वेंटी मैच है। बियॉन फॉर्चून को भी पिछले मैच में मौका मिला था, है तो एक काफी अच्छे left arm off spin bowler. जहां तक मुझे लगता है कि पिछले मैच में केवल दो ओवर इन्होंने किया था, वही शायद आज के इस मैच में भी इनको करने को मिले, चूंकि आइडन मार्करम भी बॉलिंग कर जाते हैं, रीजा हेंड्रिक्स भी बॉलिंग कर जाते हैं, बाकी लुंगी एंगिडी, गिराल्ड कोएट्जी और तबरेज शम्सी, ये तीनों के तीनों चार चार ओवर के पूरे बॉलर है, जिसमें लुंगी एंगिडी और गिराल्ड कोएट्जी आपको पावर प्ले और डेथ ओवर दोनों जगह पर बॉलिंग करते हैं। लिजर्ड विलियम्स पावर प्ले में और मोस्टली मिडिल ओवर्स में बॉलिंग करते हैं, और तबरेज शम्सी आज के इस मैच में अगर सेम विकेट यूज की जाती है पहले दो मैच वाली, तो ये एक बहुत ही बड़े पिक होंगे जिनको लोगों ने सिंपली इग्नोर किया है। ना तो लोगों ने गिराल्ड कोएट्जी को अपने टीम में रखा है, ना तो तबरेज शम्सी को, ना तो लुंगी एंगिडी। हालांकि लुंगी एंगिडी को ना लेने का कारण भी है क्योंकि दोनों मैच में खूब पीटे भी हैं और विकेटें इनको नहीं मिली है। लेकिन पहली इनिंग की बॉलिंग में लुंगी एंगिडी स्टिल काफी बड़े नाम होंगे, तो ये तीनों के तीनों जो खिलाड़ी है नीचे के नौवें, दसवें और ग्यारहवें नंबर के एक बड़े ऑप्शन होंगे आज के इस मैच में। यहाँ पर रेजी वांडर डसन और आइडन मार्करम के साथ आज के इस मैच में एज ए डिफरेंशियल पिक। तो साउथ अफ्रीकन टीम एक ऐसी टीम आज के इस मैच में होगी जो आपको सिंपली ग्रैंड लीग जितवा सकती है, अगर आप ध्यान से टीम अपनी बनाए ग्रैंड लीग की आगे सारे आंकड़ों को देखते हुए। बाकी ऑस्ट्रेलियन टीम जो है पिछले मैच में तो ये प्लेइंग लोन यहाँ पर आप देख पा रहे हो, इसमें ट्रेविस हेड को लोगों ने बिल्कुल सिंपली इग्नोर किया है, क्योंकि कुछ खास कमाल इन्होंने किया भी नहीं, लेकिन आज के इस मैच में कुछ बड़ा कर सकते हैं, क्योंकि एक मैच तो अच्छा जरूर जाना चाहिए। बाकी मैथ्यू शॉर्ट ने पिछले मैच एक छियासठ की अच्छी पारी खेली, मिचेल मार्श तो दोनों मैच में नॉट आउट रहे हैं, दोनों ही मैच में कमाल की बैटिंग की है, बॉलिंग भी कर सकते हैं। बाकी जोश इंग्लिस नंबर चार पर आ रहे हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा इंपॉर्टेंस इनका बढ़ जाता है विकेट कीपिंग सेक्शन से। बाकी ऑलराउंडर्स में मार्कस स्टोइनिस के साथ क्या हुआ, पहले मैच में बॉलिंग किया, तीन विकेट लेकर के गए, पावर प्ले में ही बॉलिंग करने आ गए थे। दूसरे मैच में इसकी बॉलिंग आई ही नहीं और बैटिंग तो वैसे भी नहीं आई। बाकी टीम डेविड ने पहले मैच में शानदार पारी खेली, दूसरे मैच में इनकी बैटिंग नहीं आई। बाकी एरन हार्डी, इनका देखना पड़ेगा कि क्या बॉलिंग कॉम्बिनेशन बाकी की टीम लेकर के चलती है या ऑस्ट्रेलियन टीम, क्योंकि पिछले वाले मैच में चार प्रॉपर बॉलर खेले थे चार चार ओवर के। एडम जंपा पहली बार खेले थे, इनको विकेट नहीं मिला, लोगों ने इनको आज के इस मैच में टीम में पिक भी नहीं किया है, इग्नोर किया है पूरी तरह से। और आज के इस मैच में एक बड़े नाम होंगे। एक बार फिर से वही चीज ध्यान में रखने वाली बात है कि विकेट अगर यूज्ड है पहले दो मैचेस वाली, तो आज के इस मैच में आपको भर भर के विकेटें निकाल करके दे सकते हैं। बाकी सीन एबॉट भी पहली इनिंग के लिए काफी इंपॉर्टेंट बॉलर है, नेथन एलिस भी पहली इनिंग के ही बॉलर है और जेसन बेहरनडॉर्फ दोनों ही इनिंग्स में आप इनको पिक कर सकते हैं। बेसिकली पावर प्ले में आपको ये विकेट निकाल करके देंगे। बाकी ये जो बैटिंग है उसमें अगर आप देखें तो लोगों ने ट्रेविस हेड एक आज के आज के इसमें एक डिफरेंशियल बड़े पिक आपके लिए हो सकते हैं। तो प्लेइंग इलेवन को समझने के बाद बाकी दोनों टीमों का बेंच भी देख करके रखिए। Matthew Wade, Ashton Turner, Spencer Johnson और तनवीर संघा एक ऐसे नाम है जिनको as a change Australian team की प्लेइंग इलेवन में लाया जा सकता है, जिसमें तनवीर संघा पिछले पहला मैच खेले भी थे, चार विकेट लेकर गए थे। स्पेंसर जॉनसन भी पहला वाला मैच खेले थे, अभी तक इन दोनों को मौका नहीं मिला है। जबकि साउथ अफ्रीकन टीम की बात करें तो सिसांडा मगाला बाहर हो चुके टूर्नामेंट से, तो इनके बारे में आपको कंसिडर करना नहीं है। बाकी मार्को यानसन भी अवेलेबल नहीं है, इनके पास केशव महाराज अब ये टीम को ज्वाइन कर चुके हैं, बियॉन्ड फॉर्चून की जहां पर प्लेइंग इलेवन में आ सकते हैं। एक बड़े नाम है केशव महाराज, पता नहीं क्यों अभी तक नहीं ज्वाइन कर पाए थे या खेलते हुए दिखाई नहीं पड़े थे, लेकिन अगर केशव महाराज आज के इस मैच में खेलेंगे तो एक बड़े डिफरेंशियल ऑप्शन होंगे as a captain grand league की टीम के लिए। बाकी मैथ्यू ब्रीट्ज़की को भी टॉप ऑर्डर बैटर ग्रुप में और डोनोवन फरेरा को मिडिल ऑर्डर बैटर ग्रुप में मौका मिल सकता है, चांसेस काफी कम है। लेकिन आंकड़े देखें तो अभी आपको मैंने प्लेइंग इलेवन के टाइम पर ऑलमोस्ट सभी प्लेयर का परफॉर्मेंस बता दिया कि पिछले दो मैच में क्या हुआ, जिसमें साउथ अफ्रीकन टीम की जो आपको टीम दिखाई पड़ रही पैंतीस और शून्य की दो पारी तेम्बा बाउमा की रही, तीन और छप्पन की दो पारी रिजा हेंड्रिक्स की, डेवाल्ड ब्रेविस दोनों मैच में फ्लॉप रहे, जीरो और पांच रन की पारी। बाकी अगर इनका बैटिंग ऑर्डर ऊपर होता है तो इनकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी। बाकी रेजी वांडर डसन छह और इक्कीस की दो पारी, उनचास की पारी पिछले मैच में यहाँ पर खेला था इन्होंने, यानी कि आइडन मार्करम ने भी। ट्रिस्टन स्टब्स ने सत्ताईस और शून्य की दो पारी खेली, बीस रन और एक विकेट की परफॉर्मेंस आई थी मार्को यानसन की पहले मैच में, जो कि अब नहीं खेलेंगे। लुंगी एंगेडी दोनों मैच में विकेटलेस गए हैं। गिराल कोएट्जी को पहले मैच में केवल एक विकेट मिला था और तबरेज़ शम्सी ने दोनों मैच में एक एक विकेट ले रखा है, लेकिन आज के इस मैच में एक बड़ा रोल प्ले करेंगे, और जबकि लोगों ने इनको पूरी तरह से इग्नोर कर रखा है। बाकी लिजर्ड विलियम्स ये एक और तीन विकेट करके टोटल चार विकेट दो मैच में ले चुके हैं और पावर प्ले की अच्छी बॉलिंग इन्होंने अभी तक की है। इसके अलावा मैथ्यू ब्रिज की जो अभी तक नहीं खेले हैं, इनका भी फॉर्म कुछ खास अच्छा नहीं है। उधर आप करियर देख सकते हैं, अगर खेलते हैं तो टी ट्वेंटी में डेब्यू होगा। केशव महाराज जिनके चांसेस पूरे हैं मुझे लगता है आज के इस मैच में, इन्होंने भी अपने आखिरी पांच मैचेस में तीन विकेटें ली है, करियर के पच्चीस मैच में बाईस विकेटें ली है, वो देखना इंपॉर्टेंट है। बाकी सिसांडा मगाला तो बाहर ही है, उनके बारे में कुछ बात करने की जरूरत है नहीं। और बाकी सभी प्लेयर्स के इस सीरीज के पहले के जो परफॉर्मेंसेज है वो भी यहाँ पर आप रिसेंट फॉर्म में देख सकते हैं। बाकी डोनोवन फरेरा को अगर मौका मिलता है तो रिसेंटली काफी ठीक ठाक फॉर्म में रहे थे। करियर यहाँ पर आप देख सकते हैं अड़तीस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी मैचेस में सात सौ बाईस रन है, इकतीस का एवरेज है। अगर आज खेलते हैं तो इनका डेब्यू होगा, खेलेंगे भी तो नंबर तीन नंबर चार पर बैटिंग करके देंगे। तो रिसेंट फॉर्म और करियर स्टैट देखने के बाद हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट, जो कि बेसिकली आपने दोनों ही मैचेस में देखा है, सेम वेन्यू है, तो वही पिछले वाले मैच का जो आंकड़ा था वो ऐड हो चुका है। और हेड टू हेड में भी पिछले मैच का आंकड़ा ऐड करके यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ एकदम पूरी तरह से अपडेटेड हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट। आप वीडियो को चाहे तो पॉज कर लीजिए और या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये सारे आंकड़े देख लीजिए, जिसमें एक दो चीजें अगर आपको मैं रिपीट भी कर दूं तो तीन मैच में केवल सैंतालीस रन है, जिसमें पैंतीस की ही पिछले मैच की पारी आई थी, तो आंकड़े काफी खराब है बाउमा के। इस मैदान पर चौबीस का एवरेज है। बाकी रीजा हेंड्रिक्स से सात मैच एक सौ उनसठ रन है, तेईस का एवरेज है हेड टू हेड में, इस मैदान पर चौबीस का एवरेज है। उसी तरह से डेवाल्ड ब्रेविस के आंकड़े हेड टू हेड और वेन्यू दोनों जगहों पर काफी खराब है। रेजी वांडर डसन के भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आंकड़े काफी खराब है, छह मैच में केवल छियानवे रन है और अट्ठारह मैच में चार सौ चार रन है, बत्तीस का एवरेज इस मैदान पर है। और यही एक आंकड़ा रेजी वांडर डसन का है इस वेन्यू का, जो कि पिछले दो मैच में काफी खराब रहा, लेकिन स्टिल एक होप दिखाता है कि आज के मैच में आपको सिंगल हैंडेड जितवा सकते हैं। आइडन मार्करम का देख सकते हैं, ट्रिस्टन स्टब्स का देख सकते हैं। एज ए बॉलर अगर मैं बात करूं तो लुंगी एंगिडी के आंकड़े इस मैदान पर काफी अच्छे रहे थे। पिछले दो मैच में विकेटलेस गए हैं, इसके पहले चार मैच में सात विकेट था, अब छह मैच में सात विकेट हो चुका है। बाकी इस मैदान पर भी वही हाल है, इसके पहले आठ मैच में पंद्रह विकेटें थी, अब दस मैच में पंद्रह विकेटें हो चुकी हैं। तो उसको यहाँ पर कंपेयर आप जरूर करके देखिए। बाकी जो प्लेयर अभी तक नहीं खेले थे, जैसे बियोन फार्चून केशव महाराज की हम बात कर रहे थे, तो इन्होंने एक मैच इसके पहले खेला है टी ट्वेंटी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, एक विकेट लिया है और इस मैदान पर इन्होंने टोटल अड़तालीस मैचेस खेले और पैंतालीस विकेट ली है।
यानी कि डोमेस्टिक का मिला करके और इंटरनेशनल का मिला करके। बाकी और ऑप्शन जैसे तबरेज शम्सी एक इंपॉर्टेंट नाम हो सकते हैं, सात मैच सात विकेट हेड टू हेड में चौदह मैच चौदह विकेट इस मैदान पर, और यहाँ पर मैथ्यू ब्रीट्ज़की इस मैदान पर चार मैच केवल अड़तालीस रन बना चुके हैं, जो अभी तक खेलते हुए दिखाई नहीं पड़े हैं। डोनोवन फरेरा का देखें तो इस मैदान पर एक मैच में बयासी रन बना चुके हैं और एक विकेट लिया है। तो एज ए वेन्यू स्टैट्स अगर आप देखें तो डोनोवन फरेरा एक बड़े प्लेयर हो सकते हैं आज के इस मैच में अगर मौका मिलता है, चांसेस पूरे हैं। तो इस तरह से साउथ अफ्रीकन टीम के बारे में आपने सबको समझ लिया। ऑस्ट्रेलियन टीम की बात करें तो इनके भी पिछले दो मैच की परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट आपको मैंने शुरू में ही बता दिया था। इसमें हेड अभी तक अट्ठारह और छह की दो पारी खेल चुके हैं। जोश इंग्लिस को एक बार बैटिंग मिली, केवल एक रन बना चुके हैं। मिचेल मार्श का आपको मैंने बताया दोनों मैच में not out लौटे सेवेंटी नाइन और नाइन्टी टू की दो पारी खेल करके। मैथ्यू वेड एक ऐसे नाम है जिनको मौका मिल सकता है, इनका फॉर्म जरूर देख करके रखिए। कोई बहुत तगड़ा फॉर्म में नहीं रहे थे रिसेंट टाइम में, लेकिन फिर भी चूंकि ऊपर अगर बैटिंग करते हो तो इंपॉर्टेंट होंगे, नीचे बैटिंग करेंगे तो आप इनको स्किप कर सकते हैं। बाकी मार्कस स्टोइनिस, इनका भी आपको मैंने बताया था कि पिछले मैच में ना तो मार्कस स्टोइनिस को ना तो टीम डेविड को कुछ मौका मिला करने का बैटिंग बॉलिंग में, लेकिन पहले मैच में दोनों ने कमाल किया था। बाकी चार विकेट ले चुके हैं सीन एबॉट दो मैच में, तीन विकेट ले चुके हैं नेथन एलिस दो मैचेस में, और एडम जंपा को पिछले मैच में मौका मिला था, विकेट नहीं लिया था। इसके पहले इनकी जगह पर तनवीर संघा खेले थे, इन्होंने चार विकेट लिया था पहले मैच में, दो विकेट लिया था स्पेंसर जॉनसन ने पहले वाले मैच में। इन्हीं की जगह पर पिछले वाले मैच में आ गए थे प्लेइंग इलेवन में जेसन बेहरनडॉर्फ, जिन्होंने दो विकेट चटकाई। बाकी पिछले मैच में एरन हार्डी विकेटलेस गए, पहले मैच में इनको बॉलिंग करवाया ही नहीं गया, लेकिन आज के इस मैच में स्टिल एक काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, जो कि ये बैटिंग भी कर लेते हैं। तो इस तरह से, और बाकी छाछठ की पारी खेली थी मैथ्यू शॉर्ट ने पिछले मैच में और बीस रन बनाए थे पहले वाले मैच में, लेकिन पिछले मैच में बॉलिंग भी करते हुए दिखाई पड़े, इस वजह से इनकी इंपॉर्टेंस थोड़ी सी और बढ़ जाती है। आगे बढ़ते हुए उधर आप करियर स्टैट भी जरूर देख करके रखिए। आगे बढ़ते हुए अगर आप बात करें हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट की, तो पिछले वाले मैच का मिला करके जो अभी तक दोनों टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए सारे आंकड़े आपके सामने, जिसमें 10 मैच में 303 रन हो चुके हैं अड़तीस के एवरेज से मिचेल मार्श का। बाकी ट्रेविस हेड और जोश इंग्लिस, इन दोनों का ही नंबर उतने अच्छे है नहीं, हालांकि जोश इंग्लिस को बैटिंग भी नहीं मिल पाई थी पिछले मैच में, एक रन बनाकर के not out रहे थे। ट्रेविस हेड के आंकड़े पिछले दोनों मैच के आपने देखे ही, जो कि आज के इस मैच में बड़ा कर सकते हैं। बाकी टिम डेविड, इन, इनका भी एक ही मैच का आंकड़ा है, हालांकि दो मैच में एक इनिंग में बैटिंग आई है, चौसठ रन है। और बाकी बॉलिंग ऑप्शन की बात करें तो जो प्लेयर पिछले मैच में या अभी तक खेलते हुए दिखाई नहीं पड़े उसमें से एरन हार्डी, जिनके बारे में आपको मैं कह रहा था कि एक अच्छे डिफरेंशियल ऑप्शन हो सकते हैं, हालांकि अभी तक दो दो मैचेस वेन्यू और हेड टू हेड के अभी आपने देखा, रिसेंट फॉर्म में भी देखा, विकेट तो नहीं मिला, लेकिन एक मुझे लगता है कि आज के इस मैच में इनको बॉलिंग ज्यादा मिल सकती है और डेथ ओवर में विकेट निकाल करके आपको दे सकते हैं। तो ये चीजें ध्यान में रखिएगा अगर आज के इस मैच में खेले। बाकी एस्टन टर्नर भी एक ऐसे नाम रहे जिनको अभी तक मौका नहीं मिला है, अगर खेलते हैं तो ये भी इनका पहला मैच होगा साउथ अफ्रीका के खिलाफ और इस मैदान पर भी इनका पहला मैच होगा। तो इन सभी आंकड़ों को ध्यान में रखते हुए, विकेट की कंडीशंस को देखते हुए जो टीम हमारी फिलहाल बन पा रही है वो आपके सामने है, जिसमें एकमात्र विकेट कीपर फिलहाल के लिए मैंने ट्रिस्टन स्टब्स को पिक कर रखा है। चांसेज है कि उनको ऊपर बैटिंग में भेजा जाए। बाकी तीन बैटर, तीन ऑलराउंडर और चार बॉलर है, जिसमें यह भी ध्यान मैंने रखा है कि कौन कितने इस विकेट को ध्यान में रखते हुए विकेट निकाल सकता है। अगर पहली इनिंग की बॉलिंग है तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से नेथन एलिस को लीजिएगा, सेकंड इनिंग की बॉलिंग है तो उनके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन आप ट्राई कर सकते हैं जो खेलेगा। तो इस तरह से टीम बना करके सेव करिए। बाकी फाइनल टीम वो आपको मैं टेलीग्राम पर दे दूंगा, वहां पर आपको सारे मैच अपडेट्स भी मिल जाएंगे, ग्रैंड लीग की टिप्स भी मिल जाएगी, फाइनल टीम भी मिल जाएगी। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में जो पिन किया गया कमेंट है वहां पर जाइए, लिंक है, क्लिक करिए, टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखिए और इस पूरे वीडियो को देख करके लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पूरा वीडियो देख लेंगे तो कोई डाउट नहीं बचेगा। फिलहाल इस वीडियो को यहाँ पर खत्म करेंगे, चलते हैं, नमस्कार।